हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. यार आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसी STRATEGIES जिनसे आपका BUSINESS STUDIES CLASS 12 का स्कोर डेफिनेटली मैक्सिमाइज हो जाएगा आप लोगों के BOARD EXAM के अंदर। My name is Harsh Thapar, I am a post graduated teacher and let's start. देखो बच्चों, STRATEGIES बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जितने ज़्यादा आप लोग सैंपल पेपर सॉल्व करते हो ना, उतनी ज़्यादा आप लोग की एक्यूरेसी और एफिशिएंसी निकल के आती है किसी BOARD EXAM के अंदर, चाहे वो Economics का हो, अकाउंट्स का हो, BUSINESS STUDIES का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो। आप लोग जितने ज़्यादा सैंपल पेपर सॉल्व करोगे ना, उतनी ज़्यादा आप लोग की। इसके अलावा बच्चों आप लोग अपना स्ट्रेंथ और वीकनेस का एनालिसिस करना आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन सा चैप्टर आपकी स्ट्रेंथ है, कौन सा चैप्टर आपकी वीकनेस है। उसके लिए आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट सॉल्व करने पड़ते हैं, chapter wise mock test solve करने पड़ते हैं। तो बच्चों Oswal dot I O की वेबसाइट पे जाके आप लोग अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज मॉक टेस्ट बना सकते हो, 10 मिनट से लेकर 3 घंटे तक, जैसा मर्जी आप लोग अपना टेस्ट की ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हो, सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो। Oswal dot I O की वेबसाइट पर जाके, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके इसको ले सकते हो। आप लोग सारे के सारे मॉक टेस्ट बना सकते हो फ्री में, ठीक है। देखो बच्चों, STRATEGIES ये है कि सबसे पहले ना आप लोगों को अपना रिवीजन करनी है BUSINESS STUDIES की, पूरी की पूरी रिवीजन कर लो। अगर कोई भी दिक्कत आई तो मैंने एक सीरीज बनाई थी, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट बनाई थी, जिसके अंदर आप लोग के चैप्टर नंबर 1 से लेके चैप्टर नंबर 12 तक, 1 से 12 तक पूरे के पूरे BUSINESS STUDIES की रिवीजन कराई थी। 10-10 15-15 मिनट की वो वीडियोज़ हैं, उन वीडियोज़ को जाके देखो, आपका डेफिनेटली जो है पूरी की पूरी रिवीजन हो जाएगी। इसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा। दूसरी चीज निकल के आती है बच्चों, जितने ज़्यादा आप लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हो उतनी ज़्यादा आप लोग की एक्यूरेसी मेंटेन रहेगी, क्योंकि CBSE में क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो मैंने इस BUSINESS STUDIES के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए थे, उसका लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उससे जाके आप लोग इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लो। इसके अलावा जितने ज़्यादा आप लोग केस बेस्ड क्वेश्चन पे फोकस करोगे उतना ज़्यादा आपका जो स्कोर है मैक्सिमाइज हो जाएगा, चाहे वो BUSINESS STUDIES के कोई भी चैप्टर के हो, वो nature and significance of management के हो, प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट के हो, बिजनेस एनवायरनमेंट के हो, जितनी ज़्यादा केस स्टडीज उतना ज़्यादा आप लोग का स्कोर। इसके अलावा आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल पेपर सॉल्व करने हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स करने हैं। सैंपल पेपर्स के लिए मैंने आप लोगों को बताया बच्चों, Oswal Gurukul के 36 सैंपल क्वेश्चन पेपर्स है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके उसको ले सकते हो, उससे प्रैक्टिस करो, आपका स्कोर डेफिनेटली मैक्सिमाइज होगा। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है बच्चों, फिफ्थ और इंपॉर्टेंट चीज़ वो है लर्न एंड राइट। जो भी चीज़ याद करो ना BUSINESS STUDIES में, उसको लिखना बहुत ज़रूरी है। लिखोगे तो आप लोग को definitely long time, long term तक वो चीज़ें याद रहेंगी। तो BUSINESS STUDIES में यही फंडा होता है कि आप लोग, अ, बेसिकली हर एक चीज़ को लिखो, जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उनको लिख लिख के याद करो, फंडास जो भी हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको लिख लिख के याद करोगे तो डेफिनेटली आप लोगों का जो स्कोर है मैक्सिमाइज हो जाएगा। तो सारी की सारी STRATEGIES आप लोगों के लिए यूजफुल रहने वाली है, इन सब STRATEGIES को फॉलो करोगे आपका स्कोर गारंटीड मैक्सिमाइज हो जाएगा। इसके अलावा कोई भी दिक्कत निकल गई तो आप लोग मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स आप लोगों से पहले मिलती रहे। Thank you.